हाय एवरीवन, आज की video उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है जिन्होंने UPSC का एग्ज़ाम कभी नहीं दिया है, वो बिल्कुल फ्रेशर हैं, बिगनर हैं और अब वो अपनी UPSC की प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहते हैं। video स्टार्ट करने से पहले I would like to say one thing कि मैं ये video एक एस्पिरेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बना रही हूँ, ना कि किसी एक्सपर्ट या फिर टीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, मैंने नहीं बोला कि मैं किसी भी चीज़ में एक्सपर्ट हूँ या मुझे सब कुछ पता है, बट हाँ जितना मुझे पता है वो मैं शेयर करती हूँ, तो अगर आप लोग को अच्छा लगे तो आप सुन सकते हैं। ठीक है, तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहली बात तो जब भी आप UPSC की प्रिपरेशन स्टार्ट करें तो हमेशा बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि UPSC is all about history, geography, polity, तो uh, ये मिथ uh, है, ऐसा कुछ भी नहीं है। UPSC की प्रिपरेशन करने के लिए या फिर एग्ज़ाम देने के लिए या फिर एग्ज़ाम को पास करने के लिए आपको सारे सब्जेक्ट की नॉलेज होनी चाहिए, whether it is physics, chemistry, bio, current affairs, हर चीज़ की। तो UPSC is not only about history, geography, polity. और ऐसा नहीं है कि uh, जो लोग मतलब एग्ज़ाम नहीं देते ना, उनके मन में मिथ होता है अरे क्या करना ही होता होगा, ये सब याद करना होता होगा, रटना होता होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, तो ये बात के लिए क्लियर हो जाइए। अब जब UPSC की बात चली रही है तो मेरे पास आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है कि टेस्टबुक का UPSC से रिलेटेड जो सुपर कोचिंग है उसका आपको सात दिन के लिए FREE Subscription मिल रहा है। है ना ये अमेजिंग बात? इसका मतलब ये है कि सुपर कोचिंग का जितना भी पेड कंटेंट है उसे आप सात दिन के लिए फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। सुपर कोचिंग UPSC एस्पिरेंट्स के लिए एक कंप्लीट पैकेज है, क्योंकि इसके थ्रू आप अपनी पूरी UPSC की प्रिपरेशन अपने घर पे बैठ के कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत ही जो प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट हैं जैसे लुकमान ias, श्रीराम्स ias, इन सब के जो बहुत ही अमेजिंग टीचर्स हैं उनसे पढ़ने का मौका मिलेगा। जैसे कि मैंने बताया कि ये कंप्लीट पैकेज है, तो यहाँ पर आपको जीएस से रिलेटेड, करंट अफेयर्स से रिलेटेड, एनसीईआरटी से रिलेटेड, एसए से रिलेटेड, सीसैट से रिलेटेड, live classes, recorded classes, notes मिलेंगे। इसके अलावा यहाँ पे आपको 550 प्लस मॉक टेस्ट मिलेंगे। और अगर ऑप्शनल की बात की जाए तो यहाँ पर हिस्ट्री, ज्योग्राफी, PSIR, anthropology etcetera से रिलेटेड ऑप्शनल कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। तो अगर आप लोग चाहें तो सुपर कोचिंग का ये सुपर कंटेंट आप सात दिन के लिए फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है, वहां पे जाके आप मेरा कोड यूज करके which is BRK7 आप सुपर कोचिंग का जितना भी कंटेंट है उसे सात दिन के लिए फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। और अगर आप अपनी प्रिपरेशन और भी अच्छी तरीके से करना चाहते हैं और आप बहुत सीरियस हैं अपनी प्रिपरेशन को लेके और ये जितना भी कंटेंट है उसे आपको सात दिन से ज़्यादा के लिए एक्सेस करना है, तो आप सुपर कोचिंग का जो मंथली सब्सक्रिप्शन है जो कि ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का है उसे चेकआउट कर सकते हैं। और उसमें भी अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे which is BRK20 तो आपको मिलेगा एक्स्ट्रा ट्वेंटी परसेंट का discount. So all the links are given in the description box. Don't forget to check out the super coaching.
सेकेंडली, आप जब ये सोचे कि मुझे UPSC की प्रिपरेशन अब स्टार्ट करनी है तो आप शुरू में ही सारी बुक्स इकट्ठा करने मत स्टार्ट कर दीजिए कि अब तो मुझे बस बस बुकें इकट्ठा कर लेना है, पीडीएफ नोट्स इकट्ठा करने में मत जुड़ जाइए और अपने पैसे इतनी जल्दी इन्वेस्ट मत करिए, ठीक है। थर्डली, आप क्या करिए, जब आपने मन बना लिया है कि अब तो मुझे UPSC की प्रिपरेशन करनी ही है तो UPSC के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं आप उनको देखें। आप कोई बुक खरीद सकते हैं, आप गूगल पे ही देख लेंगे तो आपको फ्री में मिल जाएंगे UPSC के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, ठीक है। तो आप वो पेपर देखें, एनालाइज करें। मैं ये बोलूँगी कि आप खुद से एनालाइज करें तो ज़्यादा बेटर है, तो ज़्यादा आपको समझ में आएगा, ठीक है। और मैं ये भी बोलूँगी कि उन पेपर को देख के आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, डिमोटिवेट नहीं होना है। उनमें आंसर देना तो बहुत दूर की बात होती है नॉर्मल किसी के लिए जिसने कभी पढ़ा नहीं है, जो बिल्कुल फ्रेशर है, तो आंसर देना बहुत दूर की बात है। जो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, क्वेश्चन क्या है, वही आपको नहीं समझ में आएगा। बट आपको उनको देखना है ताकि आपको पता चल पाए कि UPSC का एक्चुअल में लेवल क्या है, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और उनको आप खुद एनालाइज करें तो वो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको UPSC का सिलेबस देखना है। सिलेबस देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो भी आपको मिल जाएगा कहीं पर भी, किसी भी बुक में या फिर गूगल से आप देख सकते हैं, ठीक है। UPSC का सिलेबस देखना बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि आपके माइंड में क्लियर हो, क्लियरली आपको पता हो कि आपको पढ़ना क्या क्या होता है, ठीक है। बहुत सारे लोग जो प्रिपरेशन स्टार्ट भी कर देते हैं, उन्हें यही नहीं पता होता कि पढ़ना क्या होता है। उन्होंने गलती ये करी होती है कि उन्होंने सिलेबस नहीं देखा होता है और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर नहीं नहीं देखे होते। गूगल पे या फिर यूट्यूब पे बहुत सारे फेक वीडियोस चलती रहती हैं कि UPSC के पेपर में या इंटरव्यू में ये पूछ लिया गया, वो पूछ लिया गया, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये आ, सिर्फ आपका ध्यान खींचने के लिए और you know मतलब ऐसे ही कुछ भी बना दिया जाता है। ऐसा नहीं होता कि UPSC के पेपर में कुछ इलॉजिकल चीज़ें पूछी जाती हैं। तो फॉर that आपको UPSC का सिलेबस और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है ताकि आपको खुद पता चले कि एक्चुअल में हमको पढ़ना क्या है, ठीक है। फोर्थली मैं कहूँगी कि अब आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करने के लिए रेडी हो गए हैं, तो अब आपको अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है एनसीईआरटी से, ठीक है। जिन भी सब्जेक्ट की एनसीईआरटी, सॉरी, जिन भी सब्जेक्ट में आपको ऐसा लगता है कि आपके बेसिक्स क्लियर नहीं है, आपको उनकी एनसीईआरटीज पढ़नी चाहिए। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू या किसी और का पॉइंट ऑफ व्यू कुछ और हो सकता है, लेकिन मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बता रही हूँ कि जो लोग कहते हैं कि हर सब्जेक्ट की सिक्स टू ट्वेल्थ की एनसीईआरटीज पढ़नी चाहिए, मुझे ऐसा नहीं लगता कि हर सब्जेक्ट की सिक्स टू ट्वेल्थ तक की एनसीईआरटीज पढ़ना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फॉर uh, एग्जाम्पल कि मैंने ग्रेजुएशन uh, नहीं, फॉर एग्जाम्पल नहीं, ये तो रियलिटी है कि मैंने ग्रेजुएशन uh, uh, में आर्ट से मैंने ग्रेजुएशन किया है, तो वहाँ पे मेरे पास पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स और इंग्लिश था। तो मैं UPSC की प्रिपरेशन के लिए पॉलिटिकल साइंस की एनसीईआरटी मतलब क्यों पढ़ूंगी या इकोनॉमिक्स की एनसीईआरटी क्यों पढ़ूंगी, क्योंकि मैंने कॉलेज में पढ़ रखा है, तो मुझे एनसीईआरटी पढ़ने की ज़रूरत नहीं थी, तो मैंने डायरेक्ट स्टैंडर्ड बुक पढ़ी है, ठीक है। लेकिन वो बात अलग है, किसी ने अगर कभी ये पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स ये सब नहीं पढ़ा है तो हाँ, उसको एनसीईआरटी पढ़ने की ज़रूरत है। जैसे मैंने ज्योग्राफी मेरे पास नहीं था मेरे कॉलेज में, तो मैंने उसकी एनसीईआरटी पढ़ी, हिस्ट्री मेरे कॉलेज में नहीं था तो मैंने उसकी एनसीईआरटी पढ़ी, लेकिन पॉलिटी और इकोनॉमिक्स की एनसीईआरटी मैंने नहीं पढ़ी।
तो ये चीज़ है, जिन सब्जेक्ट्स में आपको लगता है आपको कुछ भी नहीं आता, आपके बेसिक्स क्लियर नहीं हैं, उनकी आपको एनसीईआरटीज पढ़ने की ज़रूरत है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं न्यूज़पेपर से। न्यूज़पेपर जब आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे, मेरे हिसाब से मुझे अच्छा लगता है द हिंदू न्यूज़पेपर, आपको अगर कोई और पसंद है तो आप वो पढ़ सकते हैं। न्यूज़पेपर जब आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो देखिए स्टार्टिंग में ऑनेस्टली चाहे वो कोई हिंदी मीडियम का हो चाहे इंग्लिश मीडियम का हो, उससे समझ में नहीं आएगा कुछ भी, वो सिर्फ रीडिंग करता रह जाएगा और ये बहुत नॉर्मल है और ये सबके साथ होता है। लेकिन न्यूज़पेपर पढ़ने की आपको आदत डालनी पड़ेगी और इसका कोई भी शॉर्टकट नहीं है, ठीक है। तो ये जितनी भी चीज़ें बताई मैंने, इनको फॉलो करके आप अपनी UPSC की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। स्टार्टिंग में ही मैंने बोला था कि ये एक बिगिनर्स टाइप की वीडियो है, तो आपको शुरुआत में ही बुकें इकट्ठा नहीं करनी है, शुरुआत में ही डायरेक्ट स्टैंडर्ड बुक्स नहीं पढ़ने लग जानी है, शुरुआत में ही आपको you know कुछ ऐसा फालतू का टाइम टेबल नहीं बना लेना है कि मैं सत्रह घंटे पढ़ूंगा या अट्ठारह घंटे पढ़ूंगा। आप दो तीन घंटे, अगर आप दो दो दिन भी इतने घंटे, दस दस बीस बीस घंटे अगर पढ़ने लगे, मुझे तो नहीं लगता पॉसिबल है, लेकिन अगर आप पढ़ने भी लगे तो आप बहुत जल्दी एग्जॉस्ट हो जाओगे। तो आपको बहुत ही प्रैक्टिकल टाइम टेबल बनाना है अपने हिसाब से, ठीक है। So that's it for today's video. I hope you guys are doing well. Till then, stay tuned on my channel.